नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। एंड इस वीडियो में हम कुछ पॉइंट्स को समझने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ओ कनेक्ट के रिगार्डिंग समझ लेते हैं। ओ कनेक्ट में YouTube live streaming feature add हो चुका है। अगर आपने ट्राई किया है, यूज़ किया है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपने अभी तक यूज़ नहीं किया है तो आप इसको चेक कीजिए। ओ कनेक्ट में यूट्यूब लाइव स्ट्रीमिंग फीचर एक गेम चेंजिंग फीचर है फ्रेंड, तो आप इसको यूज़ कीजिए, ट्राई कीजिए। अगर आपने कर लिया तो बहुत अच्छी बात है। ओ कनेक्ट में जितने भी फीचर्स हैं उन सभी को यूज़ कीजिए, उन सभी के रिगार्डिंग आपके पास नॉलेज जरूर होनी चाहिए फ्रेंड। और अगर जरूरत पड़ी तो इसके रिगार्डिंग एक कंप्लीट वीडियो भी बना दूंगा। नेक्स्ट पॉइंट है ऑफिशियल चैनल। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आपने बुर्ज खलीफा लाइट शो को मिस किया है, अटेंड नहीं कर पाए हैं, तो आप अभी भी ONPASSIVE के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं, समझ सकते हैं। अगर हम बुर्ज खलीफा लाइट शो की बात करें तो इस बार भी new theme, new design, new colour and new content देखने को मिला है। अगर हम कंटेंट की बात करें तो ONPASSIve एंड तकदीर अवार्ड के बीच पार्टनरशिप एंड उनके विजन के रिगार्डिंग न्यू कंटेंट देखने को मिला है, तो इसको आप अच्छे से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है why companies impressed. Onpassive से अदर कंपनीज इंप्रेस क्यों होती हैं? क्या सिर्फ वो अधिक रेवेन्यू जनरेट करने के लिए इंप्रेस होती हैं? मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है, क्योंकि अदर कंपनीज ONPASSIVE के एडवांस टेक्नोलॉजी की वजह से इंप्रेस होती हैं, ONPASSIVE के द्वारा प्रोवाइड किए जाने वाले टेक्निकल सॉल्यूशंस की वजह से इंप्रेस होती हैं, ONPASSIVE के रियल सिस्टम की वजह से इंप्रेस होती हैं, ONPASSIVE के एथिकल बिजनेस मॉडल की वजह से इंप्रेस होती हैं, ONPASSIVE के कंप्लीट इंटरनेट सोल्यूशन यानी कि सिंगल साइन ऑन सिस्टम की वजह से इंप्रेस होती हैं। और अगर कोई रेवेन्यू जनरेट करना चाहे तो ONPASSIve real revenue platform भी प्रोवाइड करता है, मतलब एफिलिएट प्रोग्राम आप सभी लोग अच्छे से जानते हैं इसके बारे में। तो अगर कोई बिजनेसेस ONPASSIVE के टूल्स एंड सॉल्यूशंस को यूज़ करता है या फिर आने वाले टाइम में ONPASSIVE जो सॉल्यूशंस प्रोवाइड करने वाला है उसको यूज़ करता है, तो बिजनेसेस अपने प्रोडक्ट्स के वैल्यू को इंक्रीज कर पाएंगे। और अगर वैल्यू इंक्रीज होता है तो ऑटोमेटिक ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर भी अट्रैक्ट होंगे, और अगर ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर आते हैं तो ऑटोमेटिक सेल्स भी इंक्रीज होगा, और अगर सेल्स इंक्रीज होता है तो ऑटोमेटिक रेवेन्यू भी इंक्रीज होगा। ऐसे बहुत सारे रीजन हैं जिससे कि कंपनीज यानी कि अदर कंपनीज ONPASSIVE से इंप्रेस होते हैं। ONPASSIVE के मिशन एंड विजन की वजह से भी अदर कंपनीज इंप्रेस होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है स्टेइंग पॉजिटिव। जी हाँ फ्रेंड्स, यस्टरडे शाम को दिनेश सर का एक बहुत ही अच्छा सेशन था, बहुत ही अच्छा टॉपिक था स्टेइंग पॉजिटिव। इस टॉपिक को दिनेश सर ने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया, उम्मीद है कि आपने देखा होगा। लेकिन अगर आपने इस सेशन को मिस किया है तो मेरा यह सजेशन है कि इस सेशन को आप लोग पूरा देखिए, क्योंकि इसमें आपको ये सीखने और समझने को मिलेगा कि हमें अपने बिजनेस की रिगार्डिंग पॉजिटिव कैसे रहना है और ये पॉजिटिवनेस आती कैसे है। अगर हम ONPASSIVE की बात करें तो ONPASSIVE के रिगार्डिंग दिनेश सर ने एक बहुत ही अच्छी लाइन बोली है कि अगर आपको भरोसा है ONPASSIVE पर, एज सर पर कि ONPASSIVE क्या कर रही है, ONPASSIVE क्या प्रोवाइड करने वाली है, किस प्रकार से आपकी लाइफ को चेंज करने वाली है, किस प्रकार से आपके फ्यूचर को ब्राइट करने वाली है, ये सारी चीज़ें अगर आपको पता है, भरोसा है, तो आपके पास नेगेटिविटी आ ही नहीं सकती फ्रेंड। अगर आपको पता है कि आप क्या कर रहे हैं, क्या करने वाले हैं, तो निगेटिव थॉट के आने का चांस जीरो हो जाता है। लेकिन अगर आपको डाउट है कि कब होगा, क्यों होगा, कैसे होगा, ये होगा कि नहीं होगा, कुछ समझ नहीं आ रहा है, तो आपके मन में निगेटिव थॉट जरूर आएंगे फ्रेंड। तो सबसे पहले आप अपने डाउट को क्लियर कीजिए, आप डायरेक्शन को क्लियर कीजिए, आप इसको अच्छे से समझिए कि ONPASSIVE किस प्रकार से आपकी लाइफ को चेंज करने वाला है, किस प्रकार से आपकी हेल्प करने वाला है। अगर आप ONPASSIVE के पार्ट हैं तो आपको ONPASSIVE पर भरोसा करना होगा कि ONPASSIVE दिन रात आपके लिए, आपके फ्यूचर के लिए ही काम कर रही है। एक लाइन तो आप लोगों ने जरूर सुनी होगी कि जितना बड़ा आप सोच सकते हो उतना बड़ा ही आप कर सकते हो, और जितना बड़ा आप करने की कोशिश करते हो उतने बड़े चैलेंजेस भी आपके सामने आते हैं। तो चैलेंजेस अगर आते हैं तो आपको उन चैलेंजेस को देखकर घबराना नहीं है, उन चैलेंजेस का सामना करते हुए लगातार आगे बढ़ते रहना है। तो अगर ONPASSIVE में कुछ चैलेंजेस आते हैं तो उसको देखकर हमें चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, उनका सामना करते हुए लगातार हमको आगे बढ़ते रहना है। क्योंकि अगर हम कुछ नया करने की कोशिश करते हैं, कुछ बड़ा करने की कोशिश करते हैं, तो चैलेंजेस भी आते हैं एंड टाइम भी लगता है। लेकिन हम सभी को पॉजिटिव रहना है, एक्टिव रहना है एंड इन चैलेंजेस का सामना करते हुए लगातार आगे बढ़ते रहना है। Focus On Bigger Picture. जी हाँ फ्रेंड्स, बिगर पिक्चर पर फोकस कीजिए। 10 दिन में, 15 दिन में, एक महीने में क्या हुआ है, क्या होने वाला है, ज़्यादातर हम लोग इस पर फोकस करते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि Onpassive is not a 1 month business, Onpassive is not a 90 days business, Onpassive is a long term business. तो please focus on bigger picture. आप ये सोचिए कि आप आने वाले एक साल के अंदर ONPASSIVE में कहाँ पर होंगे, आने वाले 2 साल के अंदर, 3 साल के अंदर, 4 साल के अंदर, 5 साल के अंदर आप ONPASSIVE में कहाँ पर होंगे। आप इसके लिए सोचिए, जस्ट इमेजिन कीजिए, Focus On Bigger Picture. क्योंकि अभी जो हम ONPASSIVE में देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, वो जस्ट बिगिनिंग है, शुरुआत है, ये ONPASSIVE का एंड पार्ट नहीं है। So please focus on bigger picture.